नमस्कार दोस्तों हमारी यूटुब चैनल क्रेजी इंडिया पर आपका हार्दिक स्वाकत है आज मैं आपके लिए एक महत्यपुन टॉपिक लेकर आया हूँ आपको सुवस्त बनाने के विशे में आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विशे में बिजली का जटका यानि इलेक्ट्रिक सोक करंट लगने के बाद तो रंद करें ये छे काम दोस्तों बिजली का जटका यानि इलेक्ट्रिक सोक कहीं भी लग सकता है कहीं मामलों में इलेक्ट्रिक सोक लगने पर करंट के सरीर के मध्यम से गुजरने पर कार्डिक अटैक यारी हार्देकती रुखने का खत्रा हो सकता है कई बार करंट लगने से जलना और चाले हो सकते हैं हालकि तेज करंट लगने से दिल और दिमाग पर भी असर पड़ता है दिल पर असर पड़ने से हार्ट बीट्स बिगड़ना हो सकता है जिससे कार्डिक अटैक का थरा हो सकता है बिजली का करंट लगने से दिमाग में एठन हो जाती है और अगर व्यक्ति बिजुरुग है और दिमागी हालत से पीडित है तो जटिलताई और भी अधिक कंभीर हो सकती है दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बता रहे हैं कि बिजली का करंट लगने के बाद आपको तुरंथ कौन-कौन से काम करने चाहिए जिससे करंट लगने वाले व्यक्ति की जान बचाई जा सकती है तो आईए दोस्तों जानते हैं उनके बारे में पहला काम इससे पहले कि आप मदद के लिए आगे जाएं ये सुनस्चित कर लें कि आसपास कुछ ऐसी चीज़ें तो नहीं है जिसमें करंट हो आपको बता दें कि पानी या लोहें की चीज़ों में करंट जल्दी से पास होता है उसके बाद तुरंथ अमरजंसी हेलप लाइन पर कोल करें दूसरा काम व्यक्ति को करंट लगने वाली चीज़ से अलग करने की कोशिस करें इसके लिए आप पावर आफ कर दें या डिवोईस अलग कर दें अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो एक सूखी लकड़ी के स्टून पर खड़े होकर किसी लकड़ी की चड़ी से व्यक्ति को अलग करने की कोशिस करें व्यक्ति को भूल कर भी नाचूएं इससे आप भी करंट की चपेट में आसकते हैं तीसरा काम व्यक्ति को अलग करने के बाद उसे recovery position में लटा दे इस position में व्यक्ति किसी एक करवट में होता है और उसका एक हाथ सिर के नीचे और दूसरा आगे की तरफ होता है और उसका एक पैर सीधा होता है और दूसरा मुड़ा हुआ होता है इसके बाद उसकी ठोड़ी उ एक साफ और सूखी कबड़े से बांदगे बांचवा काम, अगर वेक्ती सांस ले रहा है और थोड़ा जल गया है तो उसे पानी से धोनी, वेक्ती को कभी भी कंबल से नाल पेटी जटा काँ अगर आपको व्यक्ति के सांस लेने, खासने या किसी भी तरहें की गतिविदी का कोई संकेत नहीं मिल रहा तो आप CPR सुरू करें इस प्रात्मिक चिकित्सा से किसी बेहोस या मुर्चित व्यक्ति के दिल और फेपरों को पुनेहोस में लाय जा सकता है अगर व्यक्ति सांस ले रहा है तो कभी भी CPR ने करें ध्यान रहे कि करंट लगने वाले व्यक्ति को तुरंत मेडिकल ट्रीटमेंट की जुरूरत होती है बले ही व्यक्ति घटना के बाद पूरी तरहें से ठीक लागर रहा हो डोक्टर जांस के बाद भी ECG, Blood Test, CT Scan, MRI जैसे टेस्ट के लिए कह सकते हैं तो दोस्तो करंट लगने के बाद अगर आप ये तुरंत 6 काम करते हैं तो इससे व्यक्ति की जिन्दिकी को बचाय जा सकते हैं तो दोस्तो यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छे लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वडियो को लाइक वैशेर करना ना पुले इसके साथ साथ आप हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना पुले क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखने बना सकते हैं और सुखने जीवन जी सकते हैं धन्यवाद दोस्तों